Hello दोस्तो, मेरा नाम है प्रमोल और आप देख रहे हो HomeCat Tutorial YouTube चैनल आज की इस Revit Tutorial वीडियो में, हम यहाँ पे विंडो के साइट्स में box design किस तरह से बना सकते हैं, उसके बारे में बताने वाल हैं So चलिए, Tutorial को स्टार्ट करते हैं So in this case, हम यहाँ पे दो conditions लेके चलेंगे, एक तो हमारे पास जैसे कि यहाँ पे यह complete staircase का glass panel है, इसके साइट्स में यहाँ पे complete box का design ready करेंगे And साथी साथ में यहाँ पे एक window है, इस window के साइट्स में भी आपको एक box का design create करके बताएंगे So step by step ध्यान दीजिएगा कैसे कैसे करना है, सबसे पहले obvious से बात आप 3D view पे आ जाओगे, 3D view पे आने के बाद आपको जाना है architecture tab, architecture tab पानेक बात component, then यहाँ से अपलेंगे model in place, model in place पानेक बात यहाँ पे आप category select कर लेजे, let's go for casework and यहाँ से okay, यहाँ पे आप name दे देंग तो मैंने का let's say window border, name आप अपने according provide कर सकते हो, यह generally जब scheduling आप करोगे वहाँ पे properly लिखके आता है, hit okay, अब यहाँ पे आपके पास model in place के tools आजाएंगे, हमें यहाँ यहाँ पे use करना है extrusion command, so यहाँ से लेंगे हम extrusion, extrusion लेने के बाद यहाँ पे मार पास work plane का option आता है, so ज face को हमें यहाँ पे select करना होगा, तो set पे जाएंगे, यहाँ से लेंगे pick up lane and okay, then side face यही आप यहाँ पे कर लेंगे, select कर लेंगे, एक बाद show करके check भी कर लिजएगा कि proper face set हो गया है कि नहीं, show को untick करके proper view लगा लेंगे, जिससे कि आपके screen पे जसके इस तरह से visible होना start हो इसके बाद यहाँ से हम लेंगे rectangle tool and corner to corner आपका पास points है, यहाँ पे इस तरह से rectangle create कर लेंगे, अब border की thickness आप कितनी रखना चाहते हो, उसके लिए आपके पास यहाँ पे offset value है, and offset value आप यहाँ पे दे दीजे, let's say 6 inches का यहाँ पे लेंगे चलना चाहते है, and simply इस point पे again click करें उस point से 6 inches offset होके आपका देखे यहाँ एक rectangle create होगा, so यहाँ आपने two rectangles इस तरह से कुछ create कर लिए है, एक inside और एक outside, तो normally sketch का यहाँ पे rule है, कि अगर आप कोई भी closed sketch के अंदर, closed sketch बनाते हो, तो inside वाला sketch क्या होगा, complete एक opening create हो जाएगे, और यह part क्या हो जाएगा आपका य simply करेंगे finish, finish करने के पाद आप देख सकते हैं, यह part कुछ इस तरह से यहाँ पे extrude होना start हो गया है, अब इसको हम select करेंगे, select करने के पाद side में, यहाँ पे extrusion end value मिलेगी, अब आगी के तरफ कितना project करना चाहते हो, let's see, मैंने का one fit, and value जैसे आप provide करोगे, आप देख सकते यह one fit इस तरह से extrude हो जाएगा, so मैं यहाँ पे one fit नहीं, इसको approximately 8 inches रखते हैं, something like this, and जैसे आप model को यहाँ पे finish करोगे, आपके पास यह border बनके हो गया है तयार, and in similar manner हम यहाँ भी करेंगे, so window को select करके, प्रॉपर यह view अक्टिवेट करते हैं, architecture पे आते हैं, component, model in place, यहा से, okay, then again extrusion, set, pick a plane, okay, and यह plane आप select कर दीजे, select करने के बाद, rectangle, one point to another, and offset value यहाँ पे आप देजिए, six inches, and from this point to this, कुछ इस तरह से, अभी आप इसमो फिनिश कर दीजे, extrusion मुझे यहाँ पे कितना करना, मैंने का, eight inches, and same part को, copy tool लेके, from this point to this, कुछ इस तरह से, आप copy भी करा सकते हो, और जैसे भी आपको adjustments करने, आप यहाँ पे कर सकते हो, okay, so, let me shift it, something by the arrow key, so, in this manner, you can simply create your window border, बस, इस वीडियो में में इतना ही बता ना था, and काफी जादा, simple design है एक तरह से ही है, and काफी जादा, most used design part है, जो कि आजके time पे, mostly houses में दे water design बना के आपको दिखाया जाए, so, वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को like जरूर करिएगा, आगे और ऐसे tutorial वीडियो देखने के लिए, चैनल को subscribe करने न न भूलेगा, मिलते हैं आप लोगों से next वीडियो में, तब तक लिटाटा, bye bye, and take care, everybody